Students, Digi lessons from the house of Navankur में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम विषय सामाजिक विज्ञान की पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन के अध्याय सात, नगर प्रशासन भाग एक के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, नगर प्रशासन का अर्थ होता है हमारे शहर का शासन, जैसे नगर पालिका, नगर निगम आदि। बच्चों, इतवार की दोपहर थी जब माला और उसके साथी शंकर, जहांगीर और रेहाना गली में क्रिकेट खेल रहे थे। शंकर ने बड़ा अच्छा ओवर फेंका और रेहाना आउट होते होते बची। रेहाना के आउट न होने से शंकर बहुत हताश हुआ। उसने इस उम्मीद से कि वह कैच आउट हो जाएगी, एक शॉर्ट बॉल फेंक दी थी। हुआ उल्टा, रेहाना ने इतनी तेज़ी से बल्ला घुमाया कि गेंद ऊपर गई और गली की ट्यूबलाइट टूट गई। रेहाना चिल्लाई, अरे यह मैंने क्या कर दिया? शंकर तुरंत बोला, अरे हम ये नियम बनाना भूल गए कि अगर तुम्हारी गेंद से गली की ट्यूबलाइट टूट जाएगी तो तुम आउट मानी जाओगी। तीनों ने ही शंकर को विकेट की चिंता छोड़ने के लिए कहा और जो हुआ उसके बारे में ज़्यादा चिंतित और परेशान हो रहे थे। पिछले हफ्ते उनसे निर्मला मौसी की खिड़की टूट गई थी, जिसको बदलने के लिए उन्हें अपनी जेब खर्च में से पैसे देने पड़े थे। क्या अब दोबारा जेब खर्च में से पैसे देने पड़ेंगे? ये पैसे किसको देंगे? गली की ट्यूबलाइट बदलता कौन है? माला का घर सबसे पास था। चारों माला के घर गए और उसकी माँ को सब बात बताई। सारी बात सुनकर माला की माँ ने कहा, इस बारे में कुछ खास तो पता नहीं, बस यही मालूम है यह नगर निगम की जिम्मेदारी होती है। उन्होंने बताया कि यास्मीन खाला से पूछना चाहिए, वे नगर निगम से सेवानिवृत्त हुई हैं। सेवानिवृत्त माने रिटायर्ड हुई हैं। जाओ उनसे पूछ लो और माला तुम जल्दी घर वापस आना। बच्चों, यास्मीन खाला उसी गली में रहती थी। माला की माँ ने उनसे बहुत अच्छी दोस्ती थी। चारों दौड़कर खाला के घर पहुँचे और जैसे ही उन्होंने दरवाज़ा खोला, वे एक साथ सब मिलकर पूरा किस्सा सुनाने लगे। उनका सवाल सुनकर यास्मीन खाला बड़ी ज़ोर से हंसने लगी और बोली, कोई एक व्यक्ति नहीं है जिसको तुम पैसा दे सकते हो। एक बहुत बड़ी संस्था होती है जिसको हम नगर निगम कहते हैं। यह सड़कों पर रोशनी की व्यवस्था, कूड़ा इकट्ठा करना, पानी की सुविधा उपलब्ध कराना और सड़कों और बाज़ारों की सफ़ाई का काम भी करती है। माला बोली हाँ हाँ मैंने नगर निगम के बारे में सुना है। मैंने शहर में बोर्ड भी देखे हैं जो नगर निगम द्वारा लोगों को मलेरिया के बारे में बताने के लिए लगाए जाते हैं। बच्चों, खाला बोली, तुम बिल्कुल सही कह रही हो। नगर निगम का काम यह निश्चित करना है कि शहर में बीमारियाँ ना फैलें। यह स्कूल स्थापित करता है, उन्हें चलाता है, शहर में दवा खाने और अस्पताल चलाता है। यह बाग बगीचों की देखभाल भी करता है। उन्होंने आगे बताया, हमारे पुणे शहर बहुत ही बड़ा शहर है और यहाँ नगर निगम चलाने वाले संस्थान को, नगर प्रशासन चलाने वाले संस्थान को नगर निगम कहते हैं। छोटे कस्बों में इसे नगर पालिका कहते हैं। हमारे बासुदा में भी नगर पालिका है। बच्चों, ये सब, ये चित्र आप जो देख रहे हैं, इसमें सारे बच्चे जो है खाला मौसी के पास मिलने के लिए गए थे। नगर निगम, नगर पार्षद एवं प्रशासनिक कर्मचारी यास्मीन खाला, मुझे बड़ी उत्सुकता हो रही है कि यह फैसला लेता कौन है कि पार्क कहाँ बनाया जाए। जब आप नगर निगम में काम करती थीं तो क्या ऐसे मज़ेदार निर्णय भी लेने पड़ते थे? रेहाना ने पूछा। खाला ने जवाब दिया, नहीं रेहाना, मैं तो निगम के लेखा विभाग यानी कि अकाउंटेंट में थी। बस लोगों की मासिक तनख्वाह की पर्चियाँ बनाती थी। क्योंकि शहर का आकार बहुत बड़ा है, इसलिए नगर निगम को कई निर्णय लेने होते हैं। इसी तरह शहर को साफ रखने के लिए बहुत काम करना पड़ता है। ज़्यादातर नगर पार्षद ही इसका निर्णय लेते हैं कि अस्पताल या पार्क कहाँ बनेगा। बच्चों, शहर को अलग अलग वार्डों में बांटा जाता है और हर वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। नगर निगम के कुछ निर्णय ऐसे होते हैं जो सारे शहर को प्रभावित करते हैं। ऐसे जटिल निर्णय पार्षदों के समूह द्वारा लिए जाते हैं, यानी पार्षदों की मीटिंग होती है और सब मिलकर जो है ये निर्णय लेते हैं।
कुछ पार्षद मिलकर समितियाँ बनाते हैं जो विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श करके निर्णय लेती हैं। बच्चों, उदाहरण स्वरूप एक बस स्टैंड को बेहतर बनाना है या किसी भीड़ भाड़ वाले बाज़ार का कचरा ज़्यादा नियमित रूप से साफ़ करना है या फिर शहर के मुख्य नाले की सफ़ाई करनी है। पार्षदों की समितियाँ ही पानी, कचरा जमा करने और सड़कों पर रोशनी आदि की व्यवस्था करती हैं। बच्चों, जब एक वार्ड के अंदर की समस्या होती है तो वार्ड के लोग पार्षद से संपर्क करते हैं। उदाहरण के लिए, अगर बिजली के खतरनाक तार लटक कर नीचे आ गए हैं तो स्थानीय पार्षद बिजली विभाग के अधिकारियों से बात कर उन्हें ठीक करा सकता है। जहाँ पार्षदों की समितियाँ एवं पार्षद विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का भी काम करते हैं, वहीं उन्हें लागू करने का काम आयुक्त, जिसको हम कमिश्नर कहते हैं, और प्रशासनिक कर्मचारी करते हैं। आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों की नियुक्ति सरकार करती है, जबकि पार्षद का चुनाव होता है। नगर निगम में ये निर्णय कैसे लिए जाते हैं? रेहाना ने पूछा। वह कभी सोचना बंद ही नहीं करती। बच्चों के सवालों से खुश होते हुए यास्मीन खाला ने जवाब दिया, सारे वार्डों के पार्षद मिलते हैं और सबकी सम्मिलित राय से, यानी सबकी सलाह से एक बजट बनाया जाता है। उसी बजट के अनुसार पैसा खर्च किया जाता है। पार्षद यह कोशिश रहती है कि उनके वार्ड की विशेष ज़रूरतें परिषद के सामने रखी जाएँ। फिर ये निर्णय प्रशासनिक कर्मचारियों द्वारा क्रियान्वित किए जाते हैं। खाला बड़ी खुश थी क्योंकि किसी बड़े व्यक्ति ने तो आज तक उनके काम के बारे में पूछा ही नहीं। बच्चों के सवालों ने उन्हें अपने अनुभव बांटने का एक मौका दिया था। बच्चों, शंकर ने बड़ी उत्सुकता से पूछा, अपना शहर तो इतना बड़ा है, इसकी देखभाल के लिए बहुत लोगों की ज़रूरत पड़ती होगी। खाला ने कहा, नगर निगम में ढेर सारे लोग काम करते होंगे। वह अब तक क्रिकेट के मैच और अपने अधूरे ओवर की बात बिल्कुल भूल चुका था।
बच्चों, दरअसल शहर में काम को अलग अलग विभागों में बांट देते हैं, जैसे जल विभाग, कचरा जमा करने वाला विभाग, उद्यानों की देखभाल करने वाला विभाग, सड़क व्यवस्था का विभाग इत्यादि। मैं नगर निगम के सफ़ाई विभाग में थी, उसी के लेखा विभाग में हिसाब किताब का काम करती थी। खाला बड़े इत्मीनान से बता रही थी। फिर बच्चों के खाने के लिए रसोई से कबाब लाने चल पड़ी। जहांगीर ने रसोई में खड़े खड़े तेज़ी से कबाब खा लिया। फिर ऊँची आवाज़ में वहीं से बोला, यास्मीन खाला, नगर निगम जिस कूड़े कचरे को इकट्ठा करती है वह कहाँ जाता है? बाकी बच्चे अभी कबाब खा ही रहे थे। यास्मीन खाला ने बताया, इस सवाल का जवाब बड़ा मज़ेदार है। जैसा कि तुम जानते हो, कचरा लगभग हर गली में फैला रहता है। पहले हमारे पड़ोस का भी यही हाल था। चारों तरफ़ कूड़ा फैला रहता था। अगर कूड़े को इकट्ठा करके हटाया ना जाए तो मक्खियाँ भिनभिनाती हैं और आसपास कुत्तों, चूहों का जमावड़ा हो जाता है। लोग इसकी बदबू से बीमार भी हो सकते हैं। और बुरी बात यह थी कि बच्चों ने गली में क्रिकेट खेलना छोड़ दिया था, क्योंकि उनके घर वालों को डर लगा रहता था कि गली में अधिक समय रहने से बच्चे बीमार ना पड़ जाएँ। बच्चों, आप ये चित्र देख रहे हैं। ये चित्र में ये कबाड़ खाना है, यानी पुरानी वस्तुएँ, टूटी फूटी वस्तुएँ हैं और उससे पुनर्चक्रण की विधि के द्वारा नई वस्तुएँ बनाई जाती हैं। यानी पुराने सामान को इकट्ठा किया जाता है, फिर उसको जो है गलाकर जो है नई वस्तुएँ तैयार की जाती हैं। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, पुनर्चक्रण कोई नई चीज़ नहीं है। तस्वीर में दिख रहे व्यक्ति की तरह कई लोग बड़े लंबे समय से कागज़, कांच, प्लास्टिक और धातु का पुनर्चक्रण कर रहे हैं। घरेलू प्लास्टिक के पुनर्चक्रण में कबाड़ी वाला एक मुख्य भूमिका निभाता है। बच्चों, लोगों का विरोध। यास्मीन खाला ने अपनी बात जारी रखी। मोहल्ले की औरतें।
इन सबसे बड़ी नाराज़ थीं। वे सलाह लेने मेरे पास भी आईं। मैंने उन्हें कहा कि मैं विभाग के किसी अधिकारी से इस मामले में बात करने की कोशिश करूँगी, मगर मैं भी निश्चित तौर पर यह नहीं कह सकती थी कि इसमें कितना समय लगेगा। इस पर गंगाबाई ने बताया कि हमें अपने वार्ड के पार्षद के पास इन समस्याओं को लेकर जाना चाहिए। आखिर वोट देकर हमने ही तो उन्हें चुना है। उसके सामने हमें विरोध प्रदर्शन करना चाहिए। गंगाबाई ने महिलाओं को इकट्ठा किया और पार्षद के घर पहुँच गईं और सभी औरतें घर के सामने जाकर नारे लगाने लगीं। तब पार्षद घर के बाहर निकले और उन्होंने उनकी समस्याओं के बारे में पूछा। गंगाबाई ने अपने मोहल्ले की खराब हालत बयान की। पार्षद ने उन महिलाओं से वादा किया कि वे अगले दिन उनके साथ आयुक्त यानी कमिश्नर से मिलने जाएँगे। साथ ही उन्होंने गंगाबाई को मोहल्ले के सारे वयस्कों वयस्कों यानी बड़े व्यक्तियों से एक अर्जी पर दस्तखत करवाने के लिए कहा। अर्जी यह थी कि उनके मोहल्ले में कचरा उठाने की नियमित व्यवस्था की जाए। उन्होंने सुझाव दिया कि कल आयुक्त से मिलने जाते समय स्थानीय सफाई अभियंता यानी इंजीनियर को भी साथ ले जाना अच्छा रहेगा। इससे फ़ायदा होगा क्योंकि सफाई अभियंता भी आयुक्त को बता सकेगा कि हालत कितनी ख़राब है। उस दिन पूरी शाम बच्चे घर घर का चक्कर लगाते रहे ताकि अर्जी पर ज़्यादा से ज़्यादा परिवारों के लोगों के हस्ताक्षर किए जा सकें। अगली सुबह बहुत बड़ी संख्या में महिलाएँ पार्षद और सफाई अभियंता के साथ नगर निगम के दफ्तर गईं। आयुक्त पूरे समूह से मिले पर वे बहाना बनाने लगे कि नगर निगम के पास पर्याप्त संख्या में ट्रक उपलब्ध नहीं है। गंगाबाई ने तुरंत कहा, लेकिन लगता है कि आपके पास अमीर इलाके से कचरा उठाने के लिए बहुत सारे ट्रक हैं। जहांगीर ने झट से कहा। इससे आयुक्त का तो मुँह ही बंद हो गया। और नहीं तो क्या, उसने फ़ौरन इंतज़ाम करने के लिए कहा। यास्मीन खाला ने बताया, गंगाबाई ने आयुक्त को चेतावनी दी कि अगर दो दिन के अंदर काम नहीं हुआ तो नगर निगम के सामने बहुत बड़ी संख्या में महिलाएँ धरना देंगी।
तो क्या गलियों की सफाई हो गई? रेहाना ने पूछा, जो कभी चीज़ों को अधूरा नहीं छोड़ती थी। बच्चों, दो दिन तक कुछ भी नहीं हुआ। वो तो जब एक बहुत बड़े समूह ने विरोध प्रदर्शन किया, जोरदार नारे लगाए, तब जाकर बात बनी। अब मोहल्ले की सफाई नियमित रूप से होने लगी है। यह तो बिल्कुल बम्बैया सिनेमा की तरह सुखद अंत हुआ, माला ने कहा। वह अपने पास आपको नेतृत्व करने वाली गंगाबाई की भूमिका में देखने का सपना देख रही थी। बच्चों, सभी बच्चों को गंगाबाई की कहानी सुनकर बहुत मज़ा आया। उन्हें इसका आभास तो था ही कि मोहल्ले में गंगाबाई की खासी इज्जत थी और लोग उन्हें बहुत मानते भी थे, मगर उसका कारण उन्हें अब समझ में आया था। बच्चों ने खाला का शुक्रिया अदा किया, यानी धन्यवाद दिया और जाने के लिए उठ खड़े हुए। जाते जाते रेहाना ने कहा, खाला, बस एक आखिरी सवाल और है। घर पर अभी जो दो कूड़ेदान हैं, वो भी क्या गंगाबाई का सुझाव था? खाला हंसने लगी, बोली, अरे नहीं नहीं, यह तो नगर निगम ने ही सुझाव दिया था कि हम खाने पीने और गलने वाली चीज़ों को एक कूड़ेदान में डालें और प्लास्टिक, कांच जैसी ना गलने वाली चीज़ों को दूसरे कूड़ेदान में डालें। जब हम अपने कचरे की छटाई कर देते हैं तो निगम वालों का काम थोड़ा आसान हो जाता है। बच्चों ने इतने सारे सवालों का जवाब देने के लिए खाला का फिर से शुक्रिया अदा किया और टहलते हुए गली की तरफ चल पड़े। बहुत देर हो चुकी थी और उन्हें जल्दी से जल्दी घर भी पहुंचना था। आज हमेशा के मुकाबले गली में थोड़ा अंधेरा ज़्यादा था। उन्होंने ऊपर देखा, फिर मुस्कुराते हुए एक दूसरे को देखा और वापस खाला के घर की तरफ दौड़ पड़े। धन्यवाद।